हाय फ्रेंड्स, नमस्ते। कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं कि ठीक ही होंगे। तो आज हम आप सबके लिए लाए हैं आलू पालक रेसिपी, जिसको बनाना बहुत ही आसान है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं आलू पालक का भुजिया। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिए और पसंद आए आज की ये रेसिपी तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा। और ये देखिए बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम ले लिए हैं 500 ग्राम पालक, बिल्कुल फ्रेश पालक है। देखिए कितना बहुत अच्छा पालक है। और इसको हम दो तीन बार पानी से धो लिए थे अच्छे से। और अब इसको हम बारीक कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से चाकू से हम इस तरह से कट कर लेंगे। और आप यहाँ पे ऐसे भी कट कर सकते हैं, ये देखिए। तो आपको जैसे अच्छा लगे वैसे कट कीजिए। तो यहाँ पे हम सारे पालक जो है कट कर लिए हैं, ये देखिए। और यहाँ पे लिए हैं प्याज, अदरक, हरी मिर्च, टमाटर, लहसुन। लहसुन की 10 से 12 kaliya लिए हैं। दो मीडियम साइज़ का प्याज और दो मीडियम साइज़ का टमाटर लिए थे। और यहाँ पे चढ़ा दिए हैं हम कढ़ाई गर्म होने के लिए। और ये देखिए आलू यहाँ पे लिए हैं, नया वाला आलू है। यहाँ पे दो मीडियम साइज़ का आलू लिए हैं और इसको बड़े बड़े पीसेज में कट किए हैं। तो यहाँ पे हम जो कढ़ाई चढ़ाए थे हो गया है गरम, तो इसमें डाल दिए हैं तेल। और अब यहाँ पे डाल रहे हैं एक चम्मच जीरा। और जीरा जो हमारा थोड़ा सा चटक गया है तो यहाँ पे हम गैस का फ्लेम कर दिए हैं लो। और यहाँ पे ले रहे हैं दो सूखी मिर्च, सूखी लाल मिर्च। और अब यहाँ पे हम डाल देंगे अदरक, एक इंच अदरक लिए थे। और यहाँ पे डाल रहे हैं लहसुन। यहाँ पे डालेंगे हरी मिर्च। यहाँ पे तीन हरी मिर्च को हम बारीक कट कर लिए थे। और ये अब डालेंगे बारीक कटे हुए प्याज, ये भी डाल दिया। और इसको अच्छे से जो है हम गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। और यहाँ पे हम गैस का फ्लेम जो है मीडियम कर दिए हैं। और ये देखिए हमारा प्याज जो है भुन गया है। तो अब यहाँ पे हम डाल देंगे आलू। आलू को साइज़ जो है आप बड़ा ही काटे, ज़्यादा छोटा नहीं। और आलू को यहाँ पे हम दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। और आलू को भी गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। फ्राई करना है आलू को।
और अब यहीं पे हम आलू को जो है थोड़ा सा साइड कर देते हैं और यहाँ पे डाल देंगे टमाटर और यहीं पे डालेंगे नमक। टमाटर के ऊपर नमक डालने से टेस्ट जो है, सॉरी टमाटर जो है गल जाता है जल्दी। तो यहाँ पे हम डाल रहे हैं एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। और अब यहाँ पे इसको अच्छे से जो हम मिला लेंगे। और नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। तो ये देखिए हमारा मसाला जो है भुन गया है। एक से डेढ़ मिनट के लिए यहाँ पे हम सारे मसाले को जो है भुने हैं, टमाटर सब गल गया है। तो अब यहाँ पे हम डाल देंगे पालक और इस तरह से फैला के डालेंगे, तरफ़ से आलू जो है ढक जाएगा अच्छे से। और ये देखिए अब इसको हम नहीं जब मिलाएँगे नहीं, ढक देंगे प्लेट से, इस तरह से चलाना नहीं है। और तीन मिनट के बाद ये देखिए पालक का जो है कलर चेंज हो गया है। और ये देखिए इस तरह से हल्के हाथों से हमें मिलाना है, इसको चलाएँगे नहीं तो आलू जो है हमारा टूट जाएगा। ये देखिए इस तरह से सही से मिलाइए। और फिर अब यहाँ पे हम अब ढकेंगे नहीं। और यहाँ पे गैस का जो फ्लेम है हम मीडियम यहाँ पे लो रखे थे, तो अब यहाँ पे हम कर देंगे मीडियम, क्योंकि ढकने के बाद जो है पालक से पानी जो छोड़ते हैं तब उसको हमें सुखाना है। और मीडियम फ्लेम पर हम इसको जो है पकाएंगे, अच्छे से भून लेंगे और इस तरह से चलाते रहेंगे, नहीं बीच बीच में, नहीं तो कढ़ाई में जो है चिपक जाएगा। और यहाँ पे हम गैस का फ्लेम कर दिए हैं फुल। और अब इस, अब इसको फुल फ्लेम पर ही हम इसको भूनेंगे। ये देखिए इस तरह से चलाते रहिए, नहीं तो जो कढ़ाई में जो है चिपक जाएगा। और धीरे धीरे देखिए बिल्कुल जो है कलर चेंज होता जा रहा है। और ये देखिए कितना अच्छा हमारा जो है आलू पालक बना है।
तो अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम जो है कर देंगे बंद, ऑफ। और ये देखिए हमारा पालक जो है बन गया है आलू पालक। तो अब हम इसको यहाँ पे लिए हैं एक बाउल और इसमें हम निकाल लेंगे। और ये देखिए हमारा सुपर टेस्टी आलू पालक हो गया है तैयार। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत टेस्टी लगता है और बच्चे तो बहुत मन से खाते हैं। ये देखिए, तो कैसी लगी आज की रेसिपी आप सभी को? अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। और जो लोग नए हैं मेरे चैनल पे वो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।